फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही अच्छा रेसिपी लेके आए हैं। ये देखिए, बहुत ही इजी बनता है, टेस्ट में इसका कोई जवाब नहीं है। तो बनाइए, बहुत ही आसान से बनेगा और बच्चे बड़े सभी बहुत चाव से खाएंगे। देखिए, इसका नाम है paneer kathi roll। तो अक्सर ये पनीर, ये जो काठी रोल है, ये पनीर बनता है काठ के बर्तन, ये मिट्टी के बर्तन ये कोई में बनता है, लेकिन हम लोग के पास अभी काठ या मिट्टी के बर्तन नहीं रहता है। तो देखिए और बनाइए। अगर मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर प्रेस ज़रूर से करें ताकि हमारा हर एक वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे इस चैनल में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लिए हैं एक कटोरी सूजी और आधी कटोरी हम गेहूं के आटा, जिससे कि हम रोटियां बनाते हैं। तो अक्सर लोग आटा से भी या मैदा से भी बनाते हैं, तो आज हम सूजी से बना के बता रहे हैं। तो देखिए, इसे मिक्सी जार में रखकर इसे पीस लिए हैं बारीक सा। तो हल्का सा दरदरा जैसा रहेगा, कोई बात नहीं। ये बढ़िया से जब आटा गूँथेंगे तो ये फूलकर बढ़िया से हो जाएगा। तो हमारा फाइनली ये बढ़िया से पीस गया है। तो अब इसे क्या करेंगे, एक बाउल में हम ट्रांसफ़र कर लिए हैं और इसमें डाल देंगे हम नमक। तो नमक हमें स्वाद के अनुसार यानी कि एक छोटी चम्मच डालना है। तो हम नमक डाल दिए हैं और एक से डेढ़ चम्मच के करीब हम इसमें डाल देंगे देसी घी। तो एक चम्मच डाले हैं और ये आधा चम्मच और डाल दिए हैं और इसे हम बढ़िया से मसलते हुए मिक्स करेंगे। आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी अजवाइन क्रश करके डाल सकते हैं, पर हम नहीं डाल रहे हैं। तो देखिए, ये बढ़िया से हम इसे मिला लिए हैं। अब ज़रूरत के हिसाब में थोड़े थोड़े से पानी डालकर हमें इसे आटा लगाना है। तो ये देखिए, एक बार नहीं डालना है वरना ज़्यादा गीला हो जाएगा। तो ज़रूरत के हिसाब से थोड़े थोड़े डालेंगे, इसमें और पानी डालकर हम बढ़िया से गूँथ लेंगे। ये बहुत इजी है फ्रेंड्स, ट्राई कीजिएगा, बहुत मस्त बनता है। तो देखिए, हमारा आटा बहुत ही बढ़िया से गूँथ कर तैयार हो गया है। तो ये, इसे हम थोड़ी देर के लिए ढक देते हैं ताकि सूजी हमारा फूल जाए। और देखिए, इसके लिए हम सब्जियां काट लिए हैं, जैसे एक बड़े साइज़ का प्याज है, टमाटर, धनिया पत्ती, शिमला मिर्च, हरी मिर्च। अगर तीखी खाते हैं तो ही हरी मिर्च काटिएगा, वरना स्किप कर दीजिएगा। अब ये लिए हैं हम 200 ग्राम हमारा ये पनीर है। इसे इस तरह से काट लेंगे। आप अपने मन पसंद कोई सा भी आकार, छोटा बड़ा, मतलब कहने का मतलब छोटा या बड़ा दे सकते हैं। तो ये देखिए, हम इसे कट कर लिए हैं। तो अब इसे क्या करेंगे, एक प्लेट में हम निकाल लेंगे। अब एक फिर से बॉल लिए हैं, इसमें डालेंगे दही। तो दही हमें गढ़ी लेना है, पतला नहीं, वरना ये टपकने लगता है, ज़्यादा ढीला हो जाता है। तो हमें दही गाढ़ा कर लेना है। अगर गीला दही है तो उसे थोड़ी सी छन्नी में, कपड़ा में लपेट कर छन्नी में रख कर रख दीजिए ताकि एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। अब इसमें डाल दिए हैं दो चम्मच भर के हम सरसों का तेल। ये मसाले में है भुनी हुई जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, साथ ही में काली मिर्च का पाउडर है, हल्दी पाउडर थोड़ी सी, यानी कि कलर के हिसाब से धनिया पाउडर, यानी बेसिक मसाले हम सारे डालेंगे। ये हम एक चम्मच डाल दिए हैं गरम मसाले, एक चम्मच भर के हम डाल देंगे चाट मसाला। अगर आपके पास नींबू है तो नींबू निचोड़ लीजिए या तो चाट मसाला ले सकते हैं, इससे बहुत ही अच्छा चटपटा टेस्ट आता है। अब नमक में हम दोनों नमक डालेंगे, जैसे कि काला नमक और सफ़ेद नमक, यानी कि रोज़ इस्तेमाल वाले जो होते हैं ना, वो डाल दिए हैं दोनों। अब इसे बढ़िया से हम मिक्स कर लेंगे। इसे देखिए इतना मिक्स करना है ताकि दही का थोड़ा भी टुकड़ा ना रहे, बढ़िया से हमारा सॉफ्ट हो जाए, ये पेस्ट बनकर तैयार हो जाए। तो देखिए ये बहुत ही बढ़िया सा पेस्ट बन गया है, बिल्कुल लफ्स फ्री। अब इसमें डाल देंगे भुनी हुई हल्का सा रोस्ट किया हुआ कस्तूरी मेथी, इस तरह से हाथ से क्रेस करके डाल दिए हैं। इसे भी हम बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए ये हमारा मिक्स हो गया है। तो अब डाल देंगे हम पनीर जो काट के रखे हुए थे, तो वो भी डाल दिए हैं। ऐसे बढ़िया से हम मिक्स कर लेंगे ताकि सारे पनीर में हमारा मसाला बढ़िया से मिक्स हो जाए। तो लीजिए ये हमें बढ़िया से मिक्स पहले कर लेते हैं। तो ये सभी को पसंद आने वाला रेसिपी है फ्रेंड, ट्राई ज़रूर से कीजिएगा। तो अब लिए हैं एक पैन, पैन को हम गैस पर चढ़ा दिए हैं, बढ़िया से गर्म हो गया है। तो इसमें डाल देंगे हम सरसों का तेल। और हाँ फ्रेंड्स, इसमें सरसों का तेल ही इस्तेमाल कीजिएगा या तो बटर, ये दोनों से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब हमारा तेल बहुत बढ़िया से गर्म हो गया। उसके बाद हम पैन को हिला लिए ताकि तेल सारे में बढ़िया से फैल जाए, ताकि हमारे रेसिपी ये पनीर चिपके ना तले में। अब इसे डाल दिए हैं और हाई फ्लेम पर हमें इसे रोस्ट करना है, बिल्कुल हाई फ्लेम पर हमें करना है ताकि इसमें के एक्स्ट्रा पानी और दही का जो है वो सारे जल्दी से सूख जाए। तो अब इसे लगातार चलाते हुए हमें इसे भून लेना है। तो ये देखिए हमारा बढ़िया से ये पानी इसमें के सूख गया है। और ऐसे ही हमें ज़्यादा छोलनी माने नहीं चलाना है क्योंकि पनीर टूटने का डर रहता है, तो पैन को ही हिला सकते हैं। अब इसमें हम सब्जियां ऐड कर देंगे जो काट के रखे थे, जैसे टमाटर, शिमला मिर्च, प्याज, हरी मिर्च।
ये सारे को हम ऐड कर दिए हैं। ऊपर से थोड़ी सी हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दिए हैं। अब बढ़िया से इसे चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही बढ़िया अभी खुशबू आ रहा है फ्रेंड्स। अब ये बहुत ही अच्छा बनकर तैयार होता है, बहुत टेस्टी, इसका तो कोई जवाब ही नहीं है। paneer kathi roll सुनने से ही मुंह में पानी आने लगता है। तो बनाइएगा, ज़रूर बनाइए और इंजॉय कीजिएगा। और अपना राय हमें साझा ज़रूर से कीजिएगा कि कैसा लगा। और हाँ फ्रेंड्स, आपको, आप हमारे चैनल को सपोर्ट किया, आपको लोगों के बहुत ज़रूरत है फ्रेंड्स, ज़रूर से सपोर्ट कीजिएगा फ्रेंड्स। मेरा सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहा है, व्यूज़ नहीं बढ़ रहा है, आपके सपोर्ट के बिना कुछ भी नहीं हमें होगा फ्रेंड्स, ज़रूर से कीजिएगा। तो हमारा पनीर बनकर हो गया है तैयार। तो गैस को बंद कर दिए हैं। अब ये देखिए आटा की तरफ आए हैं तो आटा हमारा बहुत ही बढ़िया से सॉफ्ट हो चुका है, सेट हो चुका है। तो इसे एक बार इस तरह से मसल कर और लोई हम बराबर बराबर काट लेंगे। तो ये देखिए टोटल हमारा चार से पाँच पीस बनकर तैयार हुआ है। तो अब सारे को बढ़िया से हम पेड़े गोल गोल करके और हम आटे में लपेट कर इसे बेल लेंगे। अगर आपसे ऐसे बेल सकता है तो तेल लगा के भी बेल सकते हैं, लेकिन हमसे नहीं होगा। तो हम देखिए हम अक्सर इस तरह से मैदा या आटा में लपेट कर ही बेलते हैं। तो लीजिए अब इसे हम बेल कर तैयार कर लेते हैं। जितना पतला हो सके उतना पतला बेल लीजिएगा फ्रेंड, जितने पतला बेलिएगा उतना ही अच्छा हमारा ये लच्छा पराठा बनकर तैयार होगा। तो अब इसमें क्या किए हैं, तो हम घी को बढ़िया से इसमें लगा दिए हैं। अगर आप चाहें तो घी और मैदा को एक बार बढ़िया से मिक्स करके वो भी इस पर लगा सकते हैं, पर हम घी को ही लगा रहे हैं और मैदा को इस तरह से स्प्रिंकल कर रहे हैं ऊपर से, ताकि हमारे पराठे बिल्कुल लच्छेदार बने। तो ये लीजिए हमारा ये हो गया है। तो अब इसको क्या करेंगे, एक पर एक करके इसी तरह से हमें फोल्ड करना है। तो ऐसे ही हमें सारे को फोल्ड कर लेना है, तो एक पर एक, एक पर एक करना है ताकि लच्छेदार पराठा बढ़िया से हमारे खुल के निकले। देखिए बस ऐसे ही हमें करते जाना है। अब देखिए ये हो गया है। तो इसे हल्का सा इस तरह से हम खींच लेंगे ताकि पतला बने और लम्बा हो जाए, ताकि हमारा परत और भी निखर के आए, खुल कर आए। तो अब लीजिए ये हमारा हो गया है। तो इसे इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और ये बचे हुए ये लास्ट वाले भाग को अंदर की तरह दबा के और इस तरह से हम प्रेस करके दबा देंगे इसे। तो लीजिए हमारा ये लच्छेदार पराठे के लोई बनकर तैयार हो गया है। तो अब इसे हम एक प्लेट में रखते हैं।
और इसी तरह से हम जो बचा हुआ है सारे को पहले ऐसे ही तैयार कर लेंगे। तो बेल लिए हैं, उस पर घी को हम बढ़िया से ग्रीस कर लिए हैं। उसके बाद वैसे ही मैदा स्प्रिंकल करके और एक पर एक करके ये देखिए इसे भी हम बना लिए हैं। बिल्कुल सेम प्रोसेस से हमें इसी तरह से सारे को बनाना है। तो लीजिए पाँच पीस छः पीस हमारा हुआ है, छः को हम बना के तैयार कर लिए हैं। और अब चलते हैं इसमें हम स्मोक देने। तो स्मोकिंग देने के लिए एक लकड़ी लिए हैं, उसे बढ़िया से जलाकर गैस पर और एक प्लेट में रखे थे और उस पर घी डालकर ढककर छोड़ दिए थे। इससे क्या होता है, बहुत ही टेस्टी स्मोकी फ्लेवर आता है इसमें। अगर आप टाउन में है, लकड़ी नहीं मिल रहा है तो दालचीनी से भी दे सकते हैं। अब चलिए उसे साइड में रखते हैं। अब वो जो हम बना के रखे थे लच्छे पराठे का लोई, उसे देखिए इस तरह से हम बेल लेंगे। अब हाँ फ्रेंड्स, ये उलट पुलट कर जैसे बेल रहे हैं उसे नहीं बेलेगा, इसे हम चकले को ही घुमा घुमा कर बेलेंगे क्योंकि ये मुड़ने लगता है और उठाने से हो सकता है कि लच्छा बाहर निकल कर आ जाए, इसलिए लच्छे अलग अलग हो सकते हैं। तो आराम से ऐसे चकले को घुमाते जाइए और बेलते जाइए, जितना कि ये बेल सके, पतला जितना हो सके उतना ही अच्छा होगा। तो लीजिए ये हमारा हमारा बहुत ही बढ़िया से बेलकर तैयार हो गया, बिल्कुल पतली सी लच्छे वाले पराठे। तो ये देखिए ये हो गया, बिल्कुल ऐसे ही बेलना है। अब इधर हम लोहे का तवा चढ़ाएं, आयरन वाला तवा में बढ़िया बनता है। अगर नॉन स्टिक में चढ़ा बनाएंगे तो उसमें उतना क्रिस्पी नहीं होगा जितना ये आयरन के तवा में होता है। तो लीजिए डाल दिए हैं। अब एक तरफ से हम पलट लिए हैं और ऊपर से हम घी इस तरह से स्प्रिंकल करेंगे बढ़िया से। अगर तेल चाहें तो डाल सकते हैं, लेकिन हम घी से बना रहे हैं। अब ऊपर इस तरफ से भी हम घी डालकर इसे बढ़िया से हर तरफ फैला लेंगे पराठे के ऊपर से। अब देखिए बहुत ही बढ़िया हमारे खस्तेदार मतलब कि पराठा बनकर लच्छेदार तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए बन गया है हमारा लच्छेदार पराठे। आप चाहें तो इसे और, और भी फ्राई कर सकते हैं। अगर ज़्यादा कुरकुरा खाना है तो थोड़ी देर के लिए और सेक लीजिए। इसी तरह से हम एक पराठे और बना लिए हैं। अब देखिए ये थोड़ा ज़्यादा ही हमारा क्रिस्पी हुआ है। तो लीजिए हम इसी तरह से हम सारे बना लिए। देखिए कितना अच्छा से लच्छा पराठा खुलकर दिखाई दे रहा है। तो अब हमारा ये पराठा बन गया है। तो अब चलते हैं हम इसे रोल करने के लिए। तो इसमें हम डालेंगे जो हम पनीर बना के रखे हुए हैं उसे इस तरह से हम रोटी पर मतलब लच्छे वाले पराठे पर रख लेंगे। और देखिए पनीर को थोड़ा ज़्यादा बड़े बड़े पीसेज है तो इस तरह से कट कर लीजिए। अगर छोटे पीसेज है फिर, फिर भी कट कर लीजिए। इससे क्या होगा ना कि जब खाने में हमें हर बार में पनीर जाएगा तो अच्छा टेस्ट आएगा। ऊपर से लच्छेदार हम प्याज को डाल लिए हैं और इसमें थोड़ी सी हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल लेंगे। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा, ये अपने लिए बना रहे हैं तो हम तो हमको थोड़ी तीखी चटपटी सी हमें पसंद है। ऊपर से कटी हुई हरी मिर्च डाल दिए हैं, टमाटो सॉस डाल दिए हैं और थोड़ी सी हम इसमें डालेंगे ग्रीन चिल्ली सॉस। आप चाहे तो हरी धनिया मतलब धनिया के पत्ती की चटनी जो होता है उसे भी डाल सकते हैं। अब देखिए इस तरह से हम मोड़ लिए हैं और जो घर में जो रहता है पेपर उसी से हम इस तरह से रोल बना लिए हैं। आपके पास जो बटर पेपर जो कुछ भी है उससे बना सकते हैं। हम देखिए इस तरह से बना लिए हैं। अब इंजॉय कीजिए, बहुत ही टेस्टी और चटपटा से हमारा paneer kathi roll बनकर तैयार हो गया है फ्रेंड। तो बताइए कैसा लगा। फिर मिलते हैं नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you.